नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। तो जी हाँ दोस्तों, ये वीडियो है सिर्फ और सिर्फ ro aro 2021 को लेकर के। शर्म आनी चाहिए उन सभी लोगों को जो आयोग की सदस्यता लेकर के बैठे हुए हैं। कोई लोग नहीं बनाते ऐसा वीडियो, मैं बना रहा हूँ। नहीं मैं आयोग के किसी भी गोपनीयता को पढ़ा हुआ हूँ, ना मैं वहाँ का कहीं का सदस्य हूँ। मुझे, मैं बोल सकता हूँ, मेरा हक है, मेरा अधिकार है। आप जैसे सीनियर लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं, कई कई क्वेश्चनों में ऐसे ही ऑब्जेक्शन आ जा रहा है जिसका आंसर गूगल तक को नहीं पता है। घर पे बैठ करके वो सदस्य जो वहाँ पे आयोग में कार्य कर रहे हैं, अपने बीवी बच्चों के साथ घर में कहीं ना कहीं बैठ करके गूगल को ही सर्च करते होंगे कि गूगल क्या कहता है, और जिसका आंसर गूगल के पास नहीं है वो चीज़ भी आंसर वो लोग देते हैं अपने मन से। सबसे बड़े विकिपीडिया तो आयोग है। आयोग एक ऐसी संस्था यानी कहने में भी शर्म आती है कि यहाँ का जो एक बार छात्र बन जाए तो इसका मतलब अपने करियर को कुल मिला करके उसने बर्बाद कर दिया। कुछ सीटें होती हैं जिनमें कुछ लोगों का सिलेक्शन तो होना ही, लेकिन वो भी एक प्रकार से जुआ है। इससे अच्छा तो भैया जा कर के किसी बार में बैठ कर के आप गैम्बलिंग कर लें, जुआ खेल लें, समझ रहे हैं, गोवा वोवा चले जाएं, जुआ खेलें, बढ़िया पैसा वहाँ भी अर्न करेंगे। जब जुआ खेलना है यहाँ पे भी तो वहाँ पे भी खेलें, क्या मतलब है। मतलब साफ साफ शोध बता रहे हैं कि जो आयोग में कई ऐसे क्वेश्चन हैं, जैसे क्वेश्चन कौन सा है मैं बता रहा हूँ, भदवारी भैंस की प्रजाति है, स्रोत कहाँ का है, National Bureau of Animal Genetic Resources से ये है, ठीक है, लेकिन आयोग दूसरी कुछ मांग रहा है। अब क्या है, अल मसूदी 941 से 943 के भारत के भ्रमण पर रहा है, स्रोत सीबीएसई का है, जो बुक है एनसीईआरटी सतीश, सतीश चंद्र की। संथाली 2003 में शामिल हुई है, स्रोत है विधि मंत्रालय था लोकसभा सचिवालय का। उत्तर प्रदेश की श्रम सहभागिता दर 30.2 थी 2015-2016 में, वर्तमान में भी तेईस दशमलव। अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या के हिसाब से अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और मेघालय सही है, ठीक है। स्रोत है 2011 की जनसंख्या रिपोर्ट। अंडा और मछली दोनों में सभी आवश्यक अमीनो अम्ल मिलते हैं, स्रोत एनसीईआरटी।
जीवाश्म के बाद जल विद्युत ही है। स्रोत है ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार की। यार इतने मतलब भाई साहब कहाँ के लोग बैठे हैं यार, उनको दिखता तक नहीं है क्या चीज़ें बना रहे हैं, क्या आंसर होगा। मतलब हम बच्चे जो एक्चुअल में पढ़ रहे हैं वो पढ़ ही क्यों रहे हैं, नहीं समझ में आ रहा। वो अपने हिसाब से टिक मार के आए, वो अपनी किस्मत आजमा रहे हैं, आयोग भी अपने हिसाब से किस्मत आजमाने वाला आंसर की दे रहे हैं, तो भी जा कर के तुक्का मार के आए। काहे पढ़ रहे हैं, काहे कोचिंग कर रहे हैं, काहे घर से सालों साल दूर हैं, शादी नहीं कर रहे हैं, शादी हो नहीं रही, कितनी परेशानियां, किसी की घर गिरवी है, किस क्या है, ज़मीन गिरवी है, कितनी परेशानियां हैं लोगों के साथ में। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है, एक जुआ खेला जा रहा है। हमारे ख्याल से आयोग में बैठे जितने सदस्य हैं सबको निकाल के बाहर कर देना चाहिए। वहाँ पे रखा जाना चाहिए ऐसे सदस्यों को जो कि सरकार में रहते हुए सरकार से लड़ जाते हैं किसी भी सही काम को लेकर के। ऐसे लोगों को रखना चाहिए जो छात्र हित में काम करें। आपको जा क्या रहा है, आपने पेपर तैयार किया, इतना दो ढाई किलोमीटर में फैला आयोग, छः से सात एग्ज़ाम कराना होता है साल भर में, इतने सदस्य हैं, आर ओ हैं, ए आर ओ हैं, इतने छोटे लेकर बड़े लेके हर एक सदस्य हैं। तो आप सभी लोग एक, एक सौ चालीस प्रश्न के जीएस और साठ प्रश्न की हिंदी बनाते हैं, उसमें एक सौ चालीस प्रश्न आप सभी लोग ऐसा देते हैं जिसका आंसर दुनिया में कहीं नहीं है। कहाँ से ला रहे हैं आप लोग? नई किताब लिख रहे हैं अं-, अंदर आयोग में बैठ करके। अगर किताब लिख रहे हैं तो आयोग से बाहर भी वो किताब लॉन्च करें ताकि और छात्र लोग उसको पढ़ पाएँ। बात करेंगे कट ऑफ को लेकर के। इस बार ro aro 2021 का एग्ज़ाम ऐसा एग्ज़ाम रहा है जिसमें कोई भी संस्था, कोई भी कोचिंग वाले, कोई भी यूट्यूब पे अच्छे अच्छे कार्य करने वाले लोग, यहाँ तक कि लोग जुड़े हुए सदस्य जो लोग हैं, जो अपनी संस्था कोचिंग चला रहे हैं, उन लोगों को भी कट ऑफ का अंदाज़ा नहीं मिल पा रहा है, वो भी तब जब आयोग की आंसर की भी आ चुकी है। कट ऑफ 125 से 130 जा रहा था। आयोग के सात आठ क्वेश्चन ऐसे आंसर आए हैं कि जिसकी आपत्ति भी आप सभी लोग डालेंगे उसका रिवाइज्ड आंसर की भी नहीं आएगा। ये आयोग का अपना नियम कानून है, अपने हिसाब से चलेंगे। तो भैया आप लोग का सिलेक्शन भी अब आयोग के हिसाब से आपके मेहनत पे डिपेंड नहीं करता है। गुस्सा तो इतना है कि लगता है कि बोल दूं, ऐसा ना हो कि खुद की इमेज डाउन हो जाए।
जितनी भी इमेज है कहीं आप सभी लोगों से तो श्रेष्ठ ही है। आप सभी लोग किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं तुरंत उसको ब्लेम करने लगते हैं कि आपके इंस्टीट्यूट से तो आया नहीं, हमने फीस जमा किया था। आप उनसे तो लड़ जाते हैं, उनके खिलाफ एफआईआर कर देते हैं, उनसे सारी चीज़ें कर लेते हैं, लेकिन जिस संस्था की पेपर देने आप सभी लोग जा रहे हैं वहाँ आप सभी लोग अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ते हैं। आप सभी लोग भी कामचोर हैं, जितने भी छात्र हैं सब के सब कामचोर हैं। घर में बैठ कर के, रूम में बैठ कर के दाल भात खाते हैं, चोखा बना करके उसी में मस्त हैं। अपने दोस्त यार से किसी नुक्कड़ चौपाटी पे जा कर के बढ़िया चाय पीते हैं, बकवास करते हैं, ये क्वेश्चन देखा कितना टफ है, ये हुआ ऐसे हुआ, आयोग ऐसे वैसे। जाके अपने हक की लड़ाई लड़ो। मैं जितने दिन तक भी आप सभी लोग के साथ रहा था उतने दिन तक मैंने लड़ा है। एल टी ग्रेड के छात्रों से जा कर के आप पूछ सकते हैं कि लड़ाई लड़ी गई थी कि नहीं लड़ी गई थी। आप सभी लोग स्वयं अपने आप से अपनी लड़ाई लड़ें, दाल भात छोड़ करके जा कर के सीधे अपनी लड़ाई को लड़ें। क्या हो रहा है जाने समझें, ऐसा क्यों हो रहा है। अब हैं आपत्ति देने को कई लोग हैं, व्हाट्सअप नंबर कमेंट पीडीएफ दे देंगे, कौन-कौन से क्वेश्चन उनके साथ जा कर के जुड़े, कौन-कौन के क्वेश्चन में है। लेकिन एक बंदा सामने आएगा, दूसरा ओबे नहीं करेगा। क्या चल रहा है आप सभी लोगों का? आप सभी लोग स्वयं अपने कार्य को लेकर के, अपने परीक्षा को लेकर के स्वयं जिम्मेदार हैं, इसके अलावा कोई भी दूसरा व्यक्ति जिम्मेदार नहीं है। आप सभी लोग अपनी बात को नहीं रखेंगे, अपनी सोच को नहीं मनवाएंगे तो आपको यही आंसर की मानना पड़ेगा। आयोग जो आंसर बोलेगा वो मानना पड़ेगा। और रही बात कटाव की, कई लोग 125 से 30 बोल रहे हैं, फिर आंसर की ऑफिशियल आने के बाद 115 से 120 हो गया। अभी कुछ दिन बाद फिर उसके बाद 130-35 करेंगे, फिर उसके बाद 110-15 करेंगे। किसी को कोई अंदाज़ा ही नहीं हो पा रहा इस बार का ऐसा पेपर हुआ। हाँ, मानते हैं कि हर साल के अपेक्षा पीसीएस की अपेक्षा में रो aro का पेपर कठिन आता है। ये पेपर कठिन तो था ही नहीं। अगर जो इंसान बोले कि ये पेपर कठिन था तो उसने जीवन में कभी पढ़ाई ही नहीं की। ये पेपर कठिन नहीं था, पेपर का जो लेवल था एकदम थर्ड क्वालिटी था। यानी ये उसी प्रकार से था जिससे मैं आपको कोई प्रश्न करूं, उसमें चार ऑप्शन दे दूं और आप चारों ऑप्शन में से एक आंसर बता दो, फिर मैं चारों आंसर लाइन से आप बता दो और उसके बाद मैं कहूं चारों गलत है, मैं अपना आंसर अलग से उसमें दूंगा।
मतलब क्या चल रहा है ये? पेपर का कोई लेवल था? एकदम इससे घटिया पेपर आज तक मैंने जीवन में किसी भी एग्ज़ाम का नहीं देखा है। इससे घटिया पेपर आज तक किसी भी एग्ज़ाम का हो ही नहीं सकता है। ये किसी भी लेवल का पेपर नहीं था, ये सी ग्रेड से भी नीचे के लेवल का पेपर था। मैं कहता हूँ, जिसको मानना है मानो, जिसको नहीं मानना है मत मानो, जो करना है वो करो। कुछ दिन में इसका रिज़ल्ट भी आ जाएगा, मैं आपको रिज़ल्ट की अपडेट भी दे दूंगा कि कब रिज़ल्ट आने वाला है। कुछ जितनी सीटें उतने लोग सेलेक्ट भी हो जाएंगे, ठीक है। फिर आप वो लोग जो इतने प्रश्नों के कारण नहीं सेलेक्ट हो पाएंगे, वो सिर्फ रूम में बैठ करके दाल भात खाएंगे सिर्फ, ठीक है। ये प्रॉमिस करिए कि रिज़ल्ट आने के बाद उस दिन भी आप सभी लोग दाल चावल बनाएंगे और उसके अंदर चोखा ज़रूर बनना चाहिए। भले आप अपने हक की लड़ाई लड़ें चाहे ना लड़ें, लेकिन दाल भात चोखा नहीं छूटना चाहिए। फिलहाल ये बात की बातें हैं, सुधर जाइए आप सभी लोग भी। और मेरा अनुरोध है आयोग के हर एक सदस्यों से भी कि आप सभी लोग भी अपने कार्य की, कार्य को भली भांति समझें, जानें। घर पे जाने के बाद थोड़ा सा भी तो लगता होगा कि आखिर वो हो क्या रहा है, स्वयं आपके ही आयोग में क्या हो रहा है, क्या सही है क्या गलत है। अगर आपके पास इसके कुछ तथ्य हैं, साक्ष्य हैं, तो आप सभी लोग भी सामने आकर के, जैसे छात्र रखते हैं ऐसे आप सभी लोग भी आके रखें, ताकि छात्रों की जितनी कन्फ्यूजन हो दूर हो सके। कोई जवाब देने वाला नहीं है, छात्र अपने आप से ही लड़ रहे हैं, किसी नुक्कड़ पे जा कर के चाय पी रहे हैं, पी रहे हैं, एक दोस्त यार से बहस कर रहे हैं, क्वेश्चन का आंसर निकाल रहे हैं, तो कोई मतलब नहीं है। अपडेट आप सभी लोग को कहीं ना कहीं से मिलती रहेगी। वीडियो में कोई बातें ऐसी बुरी लगी हो तो भैया क्षमा चाहते हैं। आप सभी लोग स्वयं समझदार हैं, हम सिर्फ अकेले समझदार नहीं हैं जो ये बातें बोल रहे हैं, आप स्वयं समझदार हैं। बस हमारे साथ प्लस पॉइंट ये है कि हमारे साथ एक ट्रैफिक जुड़ी हुई है, काफ़ी संख्या में लोग जुड़े हुए हैं, जिससे हम आप सभी लोग अपनी छोटी सी बात को काफ़ी संख्या में लोगों के पास पहुंचाने में सफल हो पा रहे हैं। बाकी आप सभी लोग की अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दें, बोलने या चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दें और जिनको मन हो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि ऐसे ही अपडेट इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन आप सभी लोग से मिस ना होने पाए। बहुत बहुत धन्यवाद।